आज ना हम Goodwill स्टार्ट करेंगे। एक बिजनेस के लिए, एक एंटरप्राइज के लिए Goodwill एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, ठीक है। अब ये ना मोहन है, इसका बर्थडे है, इसने अपने थ्री फ्रेंड्स को बुलाया प्लस थ्री फ्रेंड्स। अब डिसाइड हुआ कि भाई आज तो बर्गर खाएंगे। बर्गर का नाम सुनते ही इनके दिमाग में क्या आएगा, भाई मैकडी चलते हैं। क्यों आया मैकडी? बहुत टाइम से आप देख रहे हैं, बहुत नाम बिल्ड कर लिया है उसने अपना, बहुत रेप्यूटेशन बिल्ड कर ली है। ये जो रेप्यूटेशन बिल्ड कर ली है, इसकी वजह से जो आप मैकडी जा रहे हैं, ये क्यों हो रहा है? क्योंकि इसकी वजह से मैकडी ने अपने लिए Goodwill बना ली। इसी चीज को Goodwill कहते हैं। तो एक डेफिनेशन Goodwill की क्या हो गई? Goodwill is nothing more than probability that old customers old customers will resort to the old place, the old place, the old place. अब एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से इसको समझते हैं, एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से समझते हैं। आपने सोचा भाई मैं बिजनेस स्टार्ट करूंगा, सपोज करो आपने सोचा मैं शूज बेचने का बिजनेस नया स्टार्ट करूंगा। अच्छा, अब आप अगर अपना नया बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो आप सोचो आपको क्या प्रॉफिट्स होंगे। अब ये मिस्टर एक्स है, ये ना शूज का बिजनेस कर रहे हैं अपना कितने सालों से, दस सालों से, सिंस टेन इयर्स। अब ये जो मिस्टर वाई है जो अपना बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे थे, इनके पास दो ऑप्शंस है, या तो ये अपना बिजनेस नया स्टार्ट कर ले, नया नया नाम खड़ा करे, या फिर वो इनसे इसका बिजनेस खरीद ले। अगर आज की डेट पे वो इनसे इनका बिजनेस खरीद लेते हैं तो ज्यादा प्रॉफिट्स अर्न करेंगे ना। क्यों अर्न करेंगे? क्योंकि मिस्टर एक्स ने अपना नाम बिल्ड कर लिया है दस सालों में, इतनी रेप्यूटेशन बिल्ड हो गई है, इतनी Goodwill बिल्ड हो गई है। समझ आया? समझ आया?
तो अगर आप Goodwill के लिए पे कर रहे हैं, अब जब मिस्टर वाई मिस्टर एक्स से इनका खड़ा खड़ा बिजनेस खरीदेंगे तो Goodwill के लिए भी तो पे करेंगे ना। वो Goodwill के लिए क्यों पे कर रहे हैं? क्योंकि जो प्रॉफिट्स वो इनके बिजनेस को रन करके आज की डेट पे अर्न कर रहे हैं वो अपने नए बिजनेस से नहीं अर्न कर पाएंगे, क्योंकि ये ये जो बिजनेस है, ये जो इनके नाम से शूज बेच रहे हैं अपने बिजनेस के नाम से दस साल से बेच रहे हैं, तो इनकी Goodwill खड़ी हो गई ना बहुत ज्यादा। ये होती है Goodwill. ये क्या होती है? Goodwill. तो when when a man pays for goodwill, he pays for something which places him in the position position of being able to earn more than he would be able to by his own unaided efforts. तो अब अगर ये जो मिस्टर वाई है ये मिस्टर एक्स को उनकी Goodwill के लिए पे कर रहे हैं, तो ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जो प्रॉफिट्स ये मिस्टर एक्स के बिजनेस से अर्न करेंगे वो अपने बिजनेस से नहीं अर्न कर पाते, बिना मिस्टर एक्स के बिजनेस के एड के नहीं कर पाते ना, क्योंकि उनका तो नाम ही नहीं खड़ा हुआ। आज आप अगर नए नए अपने नाम से बिजनेस स्टार्ट करते हो, धीरे धीरे आगे बढ़ोगे ना, तो ये होती है Goodwill. मगर आप इस Goodwill को टच नहीं कर सकते, Goodwill को देख नहीं सकते, तो ये एक ना इनटैंजिबल एसेट है, ये एक इनटैंजिबल एसेट है। टेंजिबल एसेट क्या होती है? टेंजिबल एसेट एक ऐसी एसेट होती है जिसको आप टच कर सकते हो, देख सकते हो। मगर इनटैंजिबल एसेट क्या क्या होती है? जिसको आप देख नहीं सकते हो, टच नहीं कर सकते हो। तो goodwill is an intangible asset, it is not a fictitious asset. ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लिख लेंगे और हाईलाइट कर लेंगे। कई बच्चे समझते हैं कि ये एक फिक्टिशियस एसेट है, नहीं, goodwill is not a fictitious asset. Fictitious asset थोड़ी है, दिखती नहीं है, टच नहीं कर सकते, इसका मतलब ये थोड़ी फिक्टिशियस हो गई। समझ आया? ये इनटैंजिबल है।
ये लिख लीजिए, ये स्लाइड लिख लीजिए। ये चाहे बनाना चाहे या नहीं बनाना चाहे वो आपकी मर्जी है। आप मैकडी का एग्जाम्पल लिख लीजिए, बस अपने लैंग्वेज में लिख लीजिएगा। वैसे आपको सारे नोट्स अपने बुक में मिल जाएंगे, जो आपको मैंने बुक दी है ना साथ में, उसमें मिल जाएंगे। यहाँ पे लिख लो नो फिजिकल एग्जिस्टेंस, कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है ना, आप देख नहीं सकते, टच नहीं कर सकते। और फिक्टिशियस एसेट क्यों है, क्यों नहीं है? Since it can be sold. अब अगर कोई फिक्टिशियस एसेट है तो आप उसको सेल कैसे करोगे भाई? किसी फिक्टिशियस एसेट को सेल तो कर नहीं सकते, मगर Goodwill को तो आप सेल कर सकते हो। Goodwill को कब सेल कर सकते हो? जब आप बिजनेस सेल करो, जब आप बिजनेस सेल करो। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, भाई मिस्टर एक्स अपना खड़ा खड़ा बिजनेस मिस्टर वाई को सेल कर रहे हैं, तो वो Goodwill का भी पैसा लेंगे। ऐसे Goodwill सेल होती है, खाली Goodwill नहीं सेल होती, ऐसे सेल होती है, ठीक है। तो यहाँ पे भी लिख लो कि sale will be possible, will be possible only along with the sale of business itself. समझ आया? लिख लो, लिख लो, लिख लो। मैकडी हो गया एग्जाम्पल, के एफ सी हो गया, बच्चे के एफ सी जाते हैं, रेस्टोरेंट के एग्जाम्पल तो यही हो गए। बाकी भी बहुत सारे एग्जाम्पल है, बाटा और अरमानी, यूकी। चलिए आगे चलते हैं।